स्वागत है आपका Aaj Ki Chaye पे। अब ये बात पक्की है कि नहीं मुझे नहीं पता, बट किसी ने कमेंट किया था, ये मेरी सब्सक्राइबर है, इनका कमेंट है कि ये Janaab जो हैं वो जल्द ही Khatron में जा सकते हैं। तो मैंने सोचा कि चलिए इस बार इस पॉडकास्ट में अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं कि Khatron में क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता। और जैसे Janaab ने Janaab दिखला जा में अपना पोपट किया था, जिसे दूसरे शब्दों में चमचागिरी भी कह सकते हैं ऑफ जजेस, जो काम तो नहीं आई बट जजेस भी बहुत बढ़िया निकले कि भैया खूब इनसे कंटेंट खींचा, शो ने भी बहुत कंटेंट खींचा, पर एंड में जिताया नहीं। थैंकफुली नहीं जिताया क्योंकि ये लोग वीपीएन का यूज़ कर रहे थे, बाकी सब कंट्री से वोट लेने की कोशिश कर रहे थे, जबकि लीगली सिर्फ इंडिया से ही वोट ले सकते थे ये। हालांकि इस बार it's not about vote, it's not about subscribers, it's not about viewers. हम सबको पता है कि Khatron में हर इंसान स्टंट करता है और स्टंट की टाइमिंग के बेसिस पे या फिर कंप्लीशन के बेसिस पे ही डिसीजन आता है। तो मुझे Janaab के लिए एक चीज़ सजेस्ट करनी थी कि Janaab जैसे आप बेचारा बनते थे ना, इस शो में आप सिर्फ बेचारा बन सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा। तो छोटा सा कॉकरोच भी आपके ऊपर आ जाए ना तो ए गाइस ये देखिए कॉकरोच ने कल काट लिया था, सबसे तबीयत काफ़ी ख़राब है, पट्टियों पे पट्टियाँ बांध रहा हूँ गाइस। बट Janaab मैं आपको बता दूं कि वहाँ पे बड़े स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट्स होंगे एंड this show जैसा कि आप सबको पता है it is about strength. तो बेचारा बन के क्या फ़ायदा। लड़कियां इतनी स्ट्रॉन्ग तरीके से, मुझे याद है मैंने पूरा तो नहीं देखा था but I was aware of the fact कि दिव्यांका ने जैसे Khatron जैसा शो पूरे कहते हैं ना दम से खेला था। She was such a great example. But हम सबको तो पता है कि टैलेंट, दम, स्किल्स, ये सब कुछ Janaab और madam की डिक्शनरी में नहीं आते। उनकी डिक्शनरी में रोना धोना, बेचारा बनना और इतने सारे मामाओं से इनको जो हेल्प मिलती थी, राशन के हवाले से, पैसों के हवाले से, भोपाल में इनको सब सपोर्ट करते थे। इनके फादर की जॉब भी इनके मामू के थ्रू लगी थी। ऑल ऑफ that, वो सब होने के बावजूद, हर बार इनकी सिस्टर का ये बताने के बावजूद कि हर संडे को यहाँ से मिठाई आती थी, हर सैटरडे को यहाँ से फ्रूट्स आते थे, इस मॉल में हम घूमने जाते थे, उसके बावजूद भी ये रोना धोना मचाएंगे ही मचाएंगे। ये जो छोटे शहर से होते हैं, मैं मुदाहा का, हालांकि मुदाहा में रहे नहीं, इनका चाइल्डहुड वहाँ का था ही नहीं। मेजॉरिटी इनका जो चाइल्डहुड है वो भोपाल में बीता और वहाँ पे इनके फादर ने इनको पूरा सपोर्ट करा। इनफैक्ट स्ट्रगल के दिनों में भी कोई ऐसी स्ट्रगल नहीं थी because ये टैक्सी में ट्रैवल करते थे, जो इनके फादर मनी भेजते थे इनके लिए स्पेसिफिकली, सारा अपना अमाउंट इनकम का देते थे कि भैया मेरा बेटा दूसरों की तरह लोकल ट्रेन में नहीं जा पाता। और उसके अलावा अपने रिश्तेदारों के यहाँ पे इनको घर मिल गया था, तो स्ट्रगल के नाम पे कुछ भी नहीं था। असली मेहनत और असली स्ट्रगल इनके फादर ने की थी। इन्होंने, इनको तो मैं कहती हूँ कि बैठे बिठाए सब कुछ मिला। इनिशियली इन्होंने एक्टिंग करी, उसके बाद इन्होंने एक एक्ट्रेस को फंसा लिया था जिनके पैसों के बेसिस पे इन्होंने अपने पूरे परिवार को पाला है। और खैर उसके बाद अपनी ये दुखियारी स्टोरी ये सुनाते रहते हैं because इनको लगता है कि सिर्फ सिंपैथी लेना, सिर्फ बेचारा बनना ही रियलिटी शोज पे काम आता है, जो आता भी है। इसी वजह से तो फिनाले तक पहुंचे थे। राजा बेटा के बेसिस पे तो डांस रियलिटी शो के फिनाले तक पहुंचे थे। वहाँ पे जजेस को डांस से मतलब नहीं था, बट यहाँ पे जज जो हैं वो थोड़े स्ट्रिक्ट हैं। और मैं यही सोच रही थी कि Janaab करेंगे क्या, कैसे आएँगे इस शो में, कैसे सरवाइव कर पाएँगे? क्योंकि उनकी मम्मी जैसी मैडम मम्मी जो है तो अपने बेटे के लिए सहारा बन के वहाँ खड़ी नहीं होंगी। हालाँकि उनको चिंता होनी चाहिए अपने न्यूबॉर्न बच्चे की, पर उनको ज़्यादा चिंता होती है इस सालों पहले पैदा हुए हुए मैन चाइल्ड की, जिसकी चिंता उतनी उनकी खुद की माँ को नहीं होती है, बट मैडम मम्मी को होती है। अब मैडम मम्मी के लिए मैं सोच रही थी, दूसरी कंट्री में होता है ये शो खतरों, वहाँ कैसे आएँगी ये, कैसे इस मैन चाइल्ड को वहाँ पे उसको नर्चर करने के लिए खाना खिलाएँगी, कैसे इस मैन चाइल्ड का पसीना पोछेंगी, और उससे भी बड़ी बात मैडम की फेमस ब्राइब यानी वो कैसे पहुंचेगी शो तक। मैडम एक काम कीजिए, मैं आपको बहुत बड़ी आइडिया देती हूँ। अभी ही होस्ट जो है I guess mister Shetty हैं, राइट, उनके घर पे आप भेज दीजिए खूब सारी बिरयानी, अभी से ही शुरू कर दीजिए। अनएथिकल, बिना वैल्यूज़ के लाइफ जीना तो आप लोगों को बहुत पसंद है, तो अभी से ही शुरू करें। कहा था ना अभी रिसेंटली सबने मुझे इंटरव्यू फॉरवर्ड किया था, मनीषा रानी ने क्या कहा था साफ शब्दों में कि जजेस के लिए आती थी। अच्छा, कई लोगों के मैंने कमेंट पढ़े तो लोग कहते हैं अरे उसे पता नहीं था सबके लिए आती थी। नहीं, मनीषा ने बिल्कुल सही कहा। हाँ, कहने को सबके लिए आती थी, पर वो थी जजेस की बटरिंग के लिए। That is so wrong. शुक्र है चैनल फेयर था, वरना जजेस के हवाले डिसीजन होता तो क्या ही होता, हमें पता है क्या होता। ये लप्पू जनाब का हाथ ऊपर उठ चुका होता और वो कहते he is the winner, and thankfully ऐसा नहीं हुआ। हर शो फैमिली वीक बना दिया जा रहा था फॉर लप्पू Janaab. There was always a dedicated family week, but because of this man पता नहीं कैसे हर हफ्ते किसी ना किसी तरीके से फैमिली वीक बन जा रहा था। अच्छा, अब मैं पूछती हूँ जनाब से, तब आपने अपनी मैडम का, अपनी सिस्टर का फेम यूज़ करा, अब कैसे करोगे? अब आप इस शो में दूसरी कंट्री में अपनी बहन को बुलाओगे, जीजे को बुलाओगे, या फिर अपने बच्चे को कैसे दिखा के उसके ऊपर कंटेंट खींचोगे या सिंपैथी खींचोगे? क्योंकि आप तो कर चुके हो ना ये। इतना मुश्किल का वक्त था, ऐसा था वैसा था। हो जनाब हो, आप इतने मुश्किल के वक्त में बैठ के <laughs> अपनी हंसती हुई मैडम के साथ, हंसती हुई खुशहाल मैडम के साथ बैठ के व्लॉग बनाते हुए कहानी बता रहे थे कि ये बोल रही थी मैंने बोला था ना। बेसिकली जिनको नहीं पता, जिस दिन उन्होंने डिलीवरी की थी उस दिन ये पूरे होश में बच्चा डिलीवर करते हुए डॉक्टर नहीं सॉरी जनाब को बोल रही थी मैंने बोला था ना बेटा ही होगा, मैंने बोला था। तो बेटा ही होगा वाली बात मुझे ऐसी लगी थी कि इनको as an actress, as an influencer नहीं बोलनी चाहिए, because ये इन्फ्लुएंस बहुत गलत है। ऑलरेडी हमारी सोसाइटी में कितना ज़्यादा ये पेट्रियार्की की वजह से है कि बेटा ही होना चाहिए, बेटा ही चाहिए। इतना प्रेशर बनता है उन औरतों पे जो ऑलरेडी इस प्रेशर में है कि उनको बेटा ही करना है। वो कितना गलत एक मैसेज है। ऊपर वाले से तो एक ही चीज़ कहनी चाहिए कि जो दो आपकी मर्जी।
जो भी बेटा हुआ था तो मैडम को कहना था शुक्र है ऊपर वाले का। उस टाइम पे मैं तो कहती हूँ पूरे टाइम वो अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह कहती हैं। अगर उस टाइम पे वो भगवान का नाम लेती तो it would have made more sense than anything else. But I don't expect any kind of sensible words from madam और जनाब। बट मुझे पूछना है मैडम आपका तो दिल कितना दुख दुख करेगा, आपने एक दिन नहीं छोड़ा जनाब का पीछा, पूरे रिहर्सल्स में जाती थी, छोटे से बच्चे की जान इतनी ज़्यादा मुश्किलों में डाल रखी थी, वो थक जाता था, वो मतलब गाड़ी में बेचारे ने उस दिन टॉयलेट भी कर दिया, अपनी मदर के गंदे कपड़ों के साथ ही पूरे टाइम बैठ गई। She did not take a U turn, वो घर नहीं गई कि मदर के कपड़े बदलवा लूँ, नहीं, जनाब के रिहर्सल्स में जाना बहुत ज़रूरी है। जनाब जनाब जनाब, मैं तो कहती हूँ अब तो हॉल पड़ेंगे आपको, आप तो जा ही नहीं पाओगे वहाँ पे, और जाओगे नहीं तो जनाब। अच्छा हाँ, ये चीज़ ये कर सकती हैं, the only way of keeping an eye on husband is to make video calls. But miss madam, वहाँ पे डिसिप्लिन होता है, ये बिल्कुल भी ऐसा ये जनाब दिखला जा वाला सेट नहीं है जहाँ पे जब जाओ धमक जाओ या फिर जब जाओ वीडियो कॉल कर लो। I am sure लोगों की वहाँ ट्रेनिंग होती है, ऐसे नहीं वो स्टंट्स कर देते, proper exercise and what not, इतने बड़े बड़े स्टंट्स करने आसान नहीं होते। एक चीज़ मुझे समझ नहीं आई, ये बात मुझे तभी भी लगती थी और अभी भी लगती है, ये ओवर शेडो करती है इसके हार्डवर्क को या फिर इसके रिहर्सल्स को या इसकी मेहनत को। वो हालांकि जनाब का ही कर्मा है, he has earned it. But आप ये खुद सोचिए कि अगर ये बराई बयानी वाली हरकतें ना करती, हर हफ्ते कोई ना कोई नया ड्रामा ना करती, बच्चे को ले लेके वहाँ ना जाती, तो ये अपने काम पे फोकस कर सकता था। You never know, you never know, ये जीत भी जाता। बट madam की इंटरफेरेंस इतनी होती है, she is so insecure, और हो भी क्यों ना, जब कुछ ऐसा किया होता है लाइफ में तो उसी का होने का वापस डर भी तो होता है। अब madam को देजावू जैसा लगता होगा, देजावू यानी जो ऑलरेडी हो चुका है वो वापस से होता हुआ लग रहा है, है ना madam? यस यस, बहुत बहुत लग रहा है ना। वैसे खैर हमें क्या करना, हमारे लिए तो ये पिक्चर चल रही है, पर मुझे तो बड़ा मजा आएगा कि लप्पू जनाब अब सिंपैथी कैसे ल... जनाब सारे रंग की पट्टियां लेके जाइएगा और अगले दिन सुबह आपने व्लॉग में डालना जरूर है, गाइस हाथ में बहुत दर्द है गाइस, कंधे में लग गई थी गाइस, कूदी मारी थी गाइस, तो मेरे बाल अटक गए थे जाले में और दो बाल देखिए ऐसे निकल के गिर गए गाइस, ए गाइस, है ना। ऐसा करिएगा ज़रूर, बड़ा मज़ा आएगा। और अच्छा एक और काम कीजिएगा, शो करने के बाद अगले दिन ही ये पट्टियाँ निकाल दीजिएगा। अब Janaab Dikhla Jaa में तो सेम ही किया था ना, अगर आप सबको याद ना हो तो याद दिला देती हूँ। इनके हाथ में बहुत पेन था, बहुत इंजरी थी, हालांकि ये अगले दिन ही पार्टी में कूद फांद के नाच रहे थे। जी हाँ, जो हमारी फेमस कोरियोग्राफर है उनकी पार्टी में इन्होंने वो धड़क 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 नाचे पे जो ये डांस करते हैं कि जैसा, हालांकि एक बार मुझे लगा था कि इनमें कुछ आ गया है, बट नहीं, फिर समझ में आ गया था कि कुछ नहीं आया। वो हाथ में जो टिश्यू से ढका हुआ ग्लास था, उसका असर था। हो हो, नहीं नहीं, मैडम के जनाब कुछ नहीं लेते। मैडम ने कहा तो था, मेरे जनाब ऐसे नहीं है, मेरे जनाब ऐसी वैसी पार्टीज़ में नहीं जाते, मेरे जनाब कुछ भी नहीं लेते। बस जनाब टिश्यू से ढके हुए ग्लास में जो होता है वो पी लेते हैं। फैंटा! और साथ में वो जो स्टिक सी फूकते हैं, अरे वो तो छुटती नहीं है ना गाइस, थोड़ा बहुत तो हर किसी में ऐब होता है, इनमें तो फिर सौ ऐब है, समझ गए आप? समझने वाले समझ जाएँगे, जो ना समझे वो उनके फैंस। तो वापस पॉइंट पे आती हूँ, इनके हाथ की पट्टियाँ अगले दिन ही उतर गई थी, सब कुछ सिंपैथी के लिए किया था, वो दर्द वर्द भूल के इन्होंने हाथ ज़मीन पे पीट पीट के डांस किया था। और उसके बाद जब ये दुबई गए, वहाँ पे भी हाथ पे कोई पट्टी नहीं थी, ना दर्द का जिक्र था, सिर्फ आप लोगों को धड़ल्ले से उल्लू बनाने की प्लानिंग थी मियाँ बीवी की। और एकदम से सब कुछ नील बड़ा सन्नाटा हो गया once the results were announced. And I will not be shocked कि यहाँ पे भी मैडम कोशिश करे कोई तिगड़म लड़ाने की कि जनाब को जिता दें, बट जहाँ तक मैंने देखा है Khatron, मैंने एक ही चीज़ देखी है कि वहाँ पे एक्चुअल में जो डिजर्विंग होता है वही जीतता है। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे तो हर शो में होता है, but I do not think that he has got the will and power to win this show. इनको तो अपने हुनर पे टिकना चाहिए और वो है दूसरों को बद्दुआ देना। अभी ये दोनों मियाँ बीवी एक्स्ट्रा स्वीट बन रहे हैं अपनी फैमिली से, लोगों से, because बहुत सारे शो लाइंड अप है। नो डाउट कि अगर ये जीते नहीं, कम से कम इनका फेम काफ़ी ऊपर चला गया, but that is not something which will give us घबराहट। असली घबराहट तो इनकी ही मैडम को होगी, because कहने की जरूरत है ही नहीं, समझने वाले समझ जाएंगे that what goes around comes around. That'll be all. Do like, share and subscribe to Aaj Ki Chaye. गर्मी के मौसम में ध्यान रखिए अपना भी और फरी बच्चों का भी, उन्हें खाना देते रहिए, पानी पिलाते रहिए। फरी बच्चों में कैट्स, डॉग्स, गौ माता, बर्ड्स सब आते हैं। और साथ ही आपको मैंने पहले ही बताया था, जो भी घर पे आता है कुछ डिलीवरी देने के लिए, कोई पैकेज देने के लिए, ठंडे पानी का ग्लास उन्हें ज़रूर पिलाइए और एक स्टूल देके उनको ज़रूर बिठा के पानी पिलाइएगा। और मेरी सब्सक्राइबर ने मुझे कहा था कमेंट करने के लिए, मैं इस बात को जानती हूँ, हम सब जानते हैं, बट हम कुछ कर नहीं सकते, तो बस एक पोलाइट रिक्वेस्ट कर सकते हैं उनके चैनल पे जाके। ये पायलट जोड़ी है, इनके बारे में आपको पता ही होगा। इनके घर में एक फरी बच्चा है। ये बच्चा जो है गर्मी हो या सर्दी हो या बारिश हो, बाहर ही मिलेगा। हाल ही में एक व्लॉग में दिखा कि वो बच्चा रोटी कहीं से लेके आया था और इतनी तपती गर्मी में, गुड़गांव की तपती गर्मी में वो बाहर खड़ा हुआ था उनके घर के। तो पोलाइटली प्लीज़ समझाने की कोशिश कीजिएगा कमेंट सेक्शन में उनको कि बच्चे को वो घर के अंदर ले लें। क्या पता मेरे शब्दों से नहीं तो कहीं आपके कमेंट से ही, आपके एक पोलाइट रिक्वेस्ट से ही अपने फरी को घर के अंदर ले लें, क्योंकि बाहर जो मौसम है उस केस में हम जब स्ट्रे बच्चों को घर के अंदर ले रहे हैं तो इसमें इस इस सिचुएशन में उस बच्चे को घर से बाहर रखना, ये भी हो सकता है कि वो ये तर्क दे कि क्या गाय बाहर नहीं रहती। तो मैं इतना ही कहूँगी, फिर एक और तर्क मैं अपनी तरफ से देना चाहूँगी कि इंसान भी एक टाइम पे जंगलों में रहते थे तो फिर एसी की उनको भी क्या ज़रूरत थी? अगर आपने फरी बच्चा पाला, इनिशियली उसको घर के अंदर रखा, उसको एक एनवायरनमेंट की आदत पड़ गई है, अब उसे गर्मी में बाहर रखना गलत है। एंड गर्मी हो, सर्दी हो, बारिश हो, अगर कोई बच्चा पाला, उसकी ज़िम्मेदारी ली है तो उसके सर पे छत देने की ज़िम्मेदारी भी हमारी है, इनकी है जिन्होंने बच्चे को पाला है। तो प्लीज़ आप समझ गए होंगे मैं किन की बात कर रही हूँ, जाके ज़रूर उनके चैनल पे एक पोलाइट रिक्वेस्ट ज़रूर कीजिएगा। पोलाइट बार बार मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि गुस्से से इंसान वो चीज़ नहीं समझ पाता जो जो काइंडनेस से बोले हुए शब्दों से कई बार वो समझ जाता है। आज के लिए इतना ही। जय श्री राम, राधे राधे, हरे कृष्णा।